तो फ्रेंड आप सभी का welcome है एक नए वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले एक प्रीमियम स्मार्ट वॉच है मेरे पास, जो कि टाइटन की मेस्ट्रो स्मार्ट वॉच की नेम होने वाली है और काफ़ी प्रीमियम लुक रखी गई है। हाँ जी दोस्तों, इसकी प्राइस भी है जो कि प्राइस पॉइंट देखी ही काफ़ी लग रही है, क्योंकि इसकी प्राइस पॉइंट होने वाली है 14,495, जो कि काफ़ी रखी गई है। और इसमें कुछ फीचर्स दी गई है जिसके बारे में बात कर ले। ऑल स्टेनलेस स्टील की इसकी बॉडी मिलने वाली है, जो कि इसकी केस है ऑल स्टेनलेस स्टील की होने वाली है। 3.6 सेंटीमीटर AMOLED Display होने वाली है। डुअल आपकी इंटरचेंजेबिलिटी स्ट्रैप भी है हो गया, जो कि आपकी एक सिलिकॉन और मेटल भी मिलने वाली है इसके साथ। इसी के साथ आपको हाइपर पर्सनल यूआई भी मिलने वाली है, पास कोड प्रोटेक्शन भी है इसमें और बिल्ट इन कंपास भी मिलने वाली है। तो इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। इससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि मैं ऐसे ही नया वीडियो लाता रहता हूँ और आपके पास पहुंचता रहेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रकार से देख सकते हो जो कुछ प्रीमियम लेवल की इसकी बॉक्स भी है। और चलिए इनसाइड देखते हैं क्या क्या मिलने वाला है। इनसाइड बॉक्स में एक बार चेक कर ले। इस इनसाइड बहुत ही खूबसूरत सी वॉच मिल रही है। ये तीन कलर में लॉन्च की गई है, जो कि एक फुल ब्लैक में है, ये मेरे पास है अभी अवेलेबल। और एक है जो कि आपकी इसकी ब्रेजल रिंग आपकी ब्लैक होने वाली है, लेकिन ये वाली पार्ट जो स्ट्रैप की वो स्टील है, केस भी स्टील है। और एक फुल ब्लैक के साथ इसकी ब्रेजल रिंग जो है कॉपर मिलने वाली है। हाँ जी, तो अभी चलिए इनसाइड में देख लेते हैं क्या क्या मिल रहा है। इनसाइड में आ, देख सकते हो कि आपकी एक नई सी इसमें ऐड की गई, जो कि मेटल स्ट्रैप आप एडजस्ट करने के लिए एक गाइडेंस दी जा रही है, जो कि आपकी एडजस्ट कर सकते इजीली, आप घर पे बैठ के भी एडजस्ट कर पाओगे। इसी के साथ आपको मिलने वाला है कि प्रीमियम लेवल की सिलिकॉन स्ट्रैप, आप थोड़ा नज़दीक से दिखा दीजिए, एकदम देख सकते हो जो कि प्रीमियम क्वालिटी की इसमें सिलिकॉन स्ट्रैप भी मिलने वाली है। इसी के साथ आप देख सकते हो इसमें चार्जिंग केबल भी है, जो कि एक अच्छी क्वालिटी की चार्जिंग केबल भी है, देख सकते हो। और थोड़ी लंबी भी है जो कि आपकी देखिए। और चार्ज करने के लिए जस्ट नॉर्मली आप ये मैग्नेटिव है दे दीजिए, और यहाँ पे आपके कोई भी अडेप्टर से आप लगा के या सीपीयू या लैपटॉप से भी आप चार्ज कर सकते हो, बहुत ईजी होगा। तो अभी ये सबको हम रखते हैं साइड में। कुछ पेपर भी मिल जा रही है, जो कि ऐप इंस्ट्रक्शन मैनुअल डाउनलोड करनी है तो दो आपकी ऑप्शंस मिल रही है ऑनलाइन वारंटी रजिस्ट्रेशन करने के लिए, और एक है क्विक गाइड भी दी जा रही है आपको, जो कि चार्जिंग वगैरह के कुछ गाइडेड है, तो इसको भी एक बार देख लीजिएगा। अभी ये सबको हम रखते हैं साइड में। तो बात करें पहले वॉच की, तो ये ऑलरेडी मैंने पेयर करके रखा था और ये मेटल स्ट्रैप में है, जो कि फुल देख सकते हो। मैं थोड़ा इसको क्या करते हैं पहले सिलिकॉन में लगा के दिखा दूँ एक बार आपको लुक। और मेटल भी जो है अच्छी एक क्वालिटी की इसकी मेटल स्ट्रैप दी गई, जो कि बल्कि है। और कुछ प्रीमियम अगर कुछ बल्कि पहननी है तो ये परफेक्ट होगी मेटल के साथ। अगर आपको लाइट वेट पहनना पसंद है तो आप इसी वॉच को सिलिकॉन के साथ भी आप पहन पाओगे। तो हम एक बार पहले सिलिकॉन को फिट कर लें। देख सकते हो जो कि मेटल के साथ आपको दो पिन दिया जा रहा है, जो कि ऑलरेडी ओपन हो गई, मैंने अभी साइड में इसको रख दिया है। और ये रही फुल्ली सिलिकॉन के साथ एक बार लुक। और पूरा मेन पहले मेन होम पेज पे चलें, ये देख सकते हो ये सिलिकॉन के लुक रही और काफ़ी बल्कि है, क्योंकि ये जो आपकी इसकी जो स्टील है, केस जो है ये पूरी स्टेनलेस स्टील की है। तो अगर इसकी डिस्प्ले की जो कि आपकी 1.43 AMOLED Display मिलने वाली है। इसी के साथ अगर इसकी Resolution की बात करें 466 इसकी Resolution होने वाली है। और इसकी जो केस की जो कंस्ट्रक्शन है जो कि थ्री पीसेस में इसको बनाया गया है, जो कि आपकी देख सकते हो ये हल्की सी जो है इसकी अपर में एक ब्रेजल लिंक डाली गई है। मेन जो है केस ये भी मेटल की है। और यहाँ पर देख सकते हो जो कि बॉडी में एक्चुअली ये जो है सेंसर बैठाने के लिए इसमें बेसिकली आपकी एक्रेलिक प्लास्टिक यूज़ किया गया है। तो ये हाफ जो दो पोर्शन है ये मेटल की है और हाफ जो है आपकी नीचे की जो है जहाँ पर स्पीकर भी आपको दिख रहा है ये मिलने वाली है आपको एक्रेलिक के मिलने वाली है। इसी के साथ इसमें थ्री डी Watch Faces भी है, इसमें थ्री डी वाली आपको फील भी आने वाली है। और वॉच फेसेस भी कुछ मिल जाएंगे, जैसे कि आपको मैं चेंज करके दिखा दूं। ग्लव्स से कुछ इशू हो रहा है, मैं चलिए ग्लव्स को थोड़ा वॉच फेस देख सकते हो जो कि आपकी थ्री डी वॉच फेस आप देख पा रहे होगे, थ्री डी वॉच फेस भी आपको मिलने वाली है। इसी के साथ आपको B T calling, single signing B T calling भी होने वाली है। Functional Crown भी है जो कि देख सकते हो, मैं इसी क्राउन से फंक्शनल को जो चेंज कर सकता हूँ, आप देख सकते हो। लोअर में एक बटन दी गई है, आप इसी से स्पोर्ट्स को जो है आप किसी भी स्पोर्ट्स मोड में आप जा सकते हो। साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग भी मिल रही है। स्क्रीन टाइम को भी आप सेट कर सकते हो। डीएनडी मोड भी आपको मिलने वाली है, एआई वॉइस असिस्टेंस भी है, फाइंड माई फ़ोन भी मिलने वाली है। अभी बात कर ले इसकी कुछ फीचर्स की, जो कि आपकी इसकी मटेरियल क्या होने वाली है, इसकी ब्लूटूथ वर्जन क्या है, इसके बारे में भी थोड़ा बात कर लें। दोस्तों इस वॉच की अगर हम बात करें साइज़ की, जो कि केस साइज़ होने वाली है, इसकी आपकी ट्वेल्व टू सिक्स की ये होने वाली है फिफ्टी फोर मिलीमीटर। इसकी विड्थ की बात करें तो 46.5 मिलीमीटर इसकी आपकी विड्थ होने वाली है। अगर दोस्तों इसकी केस की थिकनेस की बात करें तो ये 11 मिलीमीटर होने वाली है, जो कि काफ़ी कम है। इसकी केस मटेरियल जो है स्टेनलेस स्टील है और इस पर आपकी प्लेटिंग की गई है। डिस्प्ले ब्राइटनेस की नीड्स की अगर बात करें तो ये होने वाली है 550 नीड्स आपको मिलने वाली है। और इसमें बैटरी की बात करें तो इसमें 350 आपकी एमएच की बैटरी मिलने वाली है। इसी के साथ आपकी इसके अगर एंड्रॉयड और आई की आई ओ एस की अगर इसकी वर्जन की बात करें तो ये होने वाली है एंड्रॉयड में 8.8 प्लस आपकी होने वाली है। और इसी के साथ आपकी अगर आई ओ एस की बात करें तो 12.1 वर्जन इसकी सपोर्ट करने वाली है। इसी के साथ बीटी कॉलिंग जो है आपकी 5.3 होने वाली है। और इसमें ग्लास की बात करें जो कि आपकी पंडा ग्लास इसमें यूज़ किया गया है, I P sixty eight water resistance भी है इसमें। तो दोस्तों देख सकते हो जो कि अपर से जब हम स्वैप करते हैं तो कुछ फीचर्स मिलने वाले जो कि एयरप्लेन मोड देख सकते हो और ये जो है आपकी देख सकते हो turn on power saving mode है ये। और यहाँ से अगर मान लीजिए कभी अगर आप यूज़ कर रहे हो, अगर पानी यहाँ से चला गया तो ये ड्रेनिंग सिस्टम जो है आप इसको ऑन कीजिएगा, आप ये आवाज़ भी सुन पा रहे होगे क्लियर आपको। जैसे इसके अंदर में पानी चला जाता है तो ड्रेन आउट कर सकते हैं आप इसको। डी फीचर्स भी है इसमें, ब्राइटनेस को आप कंट्रोल कर सकते हो। कॉल यहाँ से कनेक्टेड है कि नहीं, आप कॉल ऑप्शंस पे भी जा सकते हो। लिफ्ट व्यू है, यहाँ पे टॉर्च के ऑप्शंस है। और चलते हैं सेटिंग्स में दोस्तों, सेटिंग्स में क्या मिलने वाली है, यहाँ से वॉच फेस जो है डिफरेंट डिफरेंट से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद रिंग एंड वाइब्रेशन मिले है, ऑटो स्पोर्ट्स सिंक्रोनाइजेशन है, डीएनडी है, डिस्प्ले है, लैंग्वेज यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। तो काफ़ी सारा देख सकते हो जी, हिंदी, इंग्लिश और शायद उर्दू है। ओ गलती हो गया मेरे से, भाषा अगर चेंज करें चलिए तो अभी हम इंग्लिश कर लेते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं बैटरी, यहाँ से पासकोड को भी आप रीसेट कर सकते हैं, पासकोड सेट भी कर सकते हैं। पावर ऑफ को आप पावर ऑफ भी कर सकते हैं, यहाँ से रीस्टार्ट है, रीसेट है, अबाउट भी है। थ्री डी की बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट जो ये डायल फेस आप देख सकते हो जो कि चेंज कर रहा था मैं। और चलिए अभी ये होम वाली जो एक बटन है जो कि लोअर में एक बटन दी जा रही है, इसमें क्या फीचर्स मिलने वाला है। सपोज मान लीजिए हमको आउटडोर रन करना है, जो यहाँ पे बहुत सारी फीचर्स, आउटडोर वॉक करना है या रन करना है, तो जैसे साइकिलिंग करना है, इंडोर रन करना है, तो आप जिस पे भी जाओगे वो भले अगर मैंने जैसे जाके इंडोर रन किया है, आप जब इसको स्टार्ट करोगे वन टू थ्री फोर करके आपको स्टार्ट हो जाने वाली है। इसके बाद ये जो है आपकी यहाँ पर जैसे शो कर रहा है, देखिए स्टेप्स, यहाँ पर डिस्टेंस भी शो कर रहा है और ड्यूरेशन भी आपको शो करने वाली है। अगर आप मान लीजिए ये दूसरी कोई स्पोर्ट्स मोड चेंज करना चाहते हैं तो फिर से आप इसको बैक में आ सकते हैं। बैक में जाके जैसे स्टॉप कर दिया मैंने, हाँ जी, इसको स्टॉप करके सॉरी स्टॉप करके राइट करना पड़ेगा, फिर से आप दूसरी कोई स्पोर्ट्स मोड में जा सकते हो। तो आपको स्पोर्ट्स मोड और मेनू में जाकर आपको ढूंढने का जरूरत नहीं है। थोड़ा सा ये थ्री डी वाला लुक दिया है जो कि यहाँ पर वीडियो देख सकते चल रहा है, तो इससे थोड़ा सा और भी ज़्यादा प्रीमियम लुक दे रही है, थोड़ी यूनिक भी लगती है। जो कि काफ़ी सारा जो मेनू है यहाँ पे ये देखिए, ये जो मेनू है यहाँ से ये चेंज हो रहा है और आप जैसे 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 चेंज करोगे तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट, चलिए मैं एक बार चेंज करके आपको दिखाता हूँ ये कहाँ से चेंज हो सकते हो। कस्टमाइजेशन के ऑप्शन में आके आप जो है ये मेनू स्टाइल को आप चेंज कर सकते हो। तो बहुत सारी ऑप्शंस दी गई है, देखिए यहाँ लिस्ट टाइप, ग्रिड टाइप, इसके बाद देखिए आपकी हनी कॉम्बो बोल रहे हैं, यहाँ पे हनी कॉम्बो बोल के है कुछ, वाटरफॉल, अगर यहाँ पे देख सकते हैं सर्कल, जूम, अगर जूम आउट करते हैं थोड़ा देखिए और भी ज़्यादा यूनिक लगेगा। जैसे आप घुमाइएगा ये जूम आउट होगा, देखिए आप जैसे घुमाइएगा इसको ये जूम आउट होने वाला है। तो कुछ चेंज मतलब कुछ यूनिक डाला गया, जूम इन हो रहा है, जूम आउट हो रहा है, तो डिफरेंट डिफरेंट आप जो है चेंज कर सकते हो थीम में जाके। और यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारा फीचर्स भी मिल जा रहा है, जैसे कि ये कॉल के ऑप्शंस है। इसके बाद अगर आप चाहो तो वॉइस अगर रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आप वॉइस को रिकॉर्ड भी कर सकते हो। जैसे मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, देखिए अभी वॉइस जो है रिकॉर्ड हो रहा है। तो यहाँ पे इसको क्या करेंगे, स्टॉप करेंगे। स्टॉप करने के बाद ही देख सकते हैं कि ये सेव हो रही है अभी, और सेव होने के बाद ही चलिए मैं इसको चला के देखता हूँ और कितना मैं, ये देखिए ये रिकॉर्डिंग वॉइस है, किससे आवाज़ आ रही है आपको सुनाई दे रहा होगा।
तो आप वॉइस को रिकॉर्ड भी कर सकते हो। जैसे मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, देखिए अभी वॉइस जो है रिकॉर्ड हो रहा है।
चलिए ये रिकॉर्ड हो गई। उसके बाद आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं, यहाँ से डिलीट भी हो गई है। और भी देख लेते हैं जो कि यहाँ पे ये कुछ है, check your connection between the mobile, ये मोबाइल ऐप के साथ आपको कनेक्ट करके रखना पड़ेगा। ये तो आपको दिखा दिया कस्टमाइजेशन में है। इसके बाद ये है अलार्म सेट करने के लिए काफ़ी सारा इवेंट, Stopwatch भी आपको मिल जा रहा है। और यहाँ पे देखते हैं कि कंपास किधर मिलने वाली, इसमें नोटिफिकेशंस भी है, वेदर है, वेदर जो है वेदर डाटा आपको सात दिन का वेदर डेटा जो है चेक कर सकोगे आप। से क्या है, ये कैलेंडर भी मिल रही है इसमें। इसके बाद ही आपको मिल जा रहा है कंपास। दोस्तों जब ही ये कंपास तभी काम करेगा, देखिए यहाँ पे दे रहा है please rotate the watch as show to calibrate. देखिए जैसे बोल रहा है ऐसे करके अभी रोटेट करना पड़ेगा। चलिए देखिए ये कंपास जो है स्टार्ट हो गई अभी, ये प्रॉपर ये कंपास ऐसे ही काम करने वाला है इसमें। ये देख सकते हो एक ऐसे कंपास ये वर्क कर रही है। इसके बाद ही कंपास से हम बाहर आते हैं। इसके बाद देखते हैं कि और क्या फीचर्स इसमें मिलने वाला है। तो टॉर्च का ऑप्शन वहाँ पे भी मिल रहा था आपको, और यहाँ देख सकते हो जो कि आपकी कुछ एसएमएस आ चुका है, ये कनेक्टेड था इसलिए एसएमएस जो है यहाँ पे अब नोटिफिकेशन। और अपर से जब भी इसको पहले बाहर निकलते हैं, अगर आप लोअर से अपर की तरफ स्वैप करते हो तो यहाँ पर आपको दिखने वाला है नोटिफिकेशंस, जो कि एकदम क्लियर मैं पढ़ पा रहा हूँ और पूरा ही पढ़ पा रहा हूँ। यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हो। देखिए ये डिलीट हो गया, कोई नोटिफिकेशंस नहीं है अभी। अगर आप राइट से लेफ्ट की तरफ यहाँ देखिए, इसमें क्या हो रहा है कि ये और भी कुछ थ्री डी के तरफ बन गया। देखिए यहाँ पे वॉच फेस आ गया, यहाँ पे हमको बोल रहा है ब्रेथ स्टेट यहाँ पे बोल रहा है। इसके बाद देखिए म्यूजिक कंट्रोल भी है इसमें, और यहाँ पे डिस्टेंस वगैरह। तो ये थोड़ा यूनिक है, थोड़ा सा यूनिक बनाया गया है इस वॉच को, बहुत ही अलग है देखने में ये वॉच। यूनिक सी फीचर्स डाली गई है, लेकिन इसमें जीपीएस इनबिल्ट नहीं है, मैं पहले आपको क्लियर कर दूं। तो काफ़ी सारा जो कि थ्री डी वॉच फेसेस है, तो कि थोड़ी यूनिक लग रही है, थोड़ी प्रीमियम लेवल की स्मार्ट वॉच है। हाँ, हमें कमेंट करके बताएं अगर ये वॉच अच्छी लगी तो ढेर सारा शेयर करें अपने फ्रेंड और फैमिली को। इसके अलावा भी और कोई अगर जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल मिल जाएगा, आप हमें भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो अगर इस वॉच को आप परचेज करना चाहते हैं तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। फ्रेंड बात करें इस वॉच की वारंटी गारंटी क्या होने वाली है। इस वॉच की वारंटी वन ईयर की होने वाली है, जो कि फुल वॉच रिप्लेसमेंट होती है। मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट अगर हो तो ऑल ओवर इंडिया किसी भी टाइटन शॉप में आप इसको वारंटी जो है क्लेम कर सकते हैं। इस वॉच की वारंटी है वन ईयर की। दोस्तों अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो इसके बॉक्स पे आपको हेल्प डेस्क का नंबर लिखा जाता है। पहले आप हेल्प डेस्क से पहले आप कांटेक्ट कर लें, उसके बाद अगर हेल्प डेस्क वाले बोलते हैं कि स्टोर में विजिट कीजिए तभी विजिट कीजिएगा। दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।